नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरी YouTube channel Vidyapur academy में। आज हम लोग बिहार शिक्षक भर्ती के लिए KIRAN PUBLICATION BOOKS का फुल रिव्यू करने जा रहे हैं, फुल एक्सप्लेनेशन करने जा रहे हैं, रिव्यू नहीं, ठीक है। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं लैंग्वेज 1 इंग्लिश से। हम फुल लैंग्वेज 1 इंग्लिश को पूरा डिस्क्राइब करेंगे और पढ़ेंगे, ठीक है। तो आप सभी से निवेदन है कि चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर अवश्य करें। स्टार्ट करते हैं हम इंग्लिश लैंग्वेज ग्रामर से। फर्स्ट चैप्टर है सेंटेंस। सेंटेंस चैप्टर्स को स्टार्ट करते हैं। सेंटेंस क्या होता है? A group of word which make a complete sense is called a sentence. A group of word which make a complete sense is called a sentence. Part of sentence. Sentence के कितने पार्ट होते हैं? Part first subject. Subject क्या होता है? A person and thing about which something is said is known as subject. वाक्य का वह भाग जिसमें किसी व्यक्ति या वस्तु की जानकारी हो सब्जेक्ट कहलाता है। Subject are underlined below. Jharkhand become a state in 2000। 28 states and 8 union territory make in India. ठीक है, नेक्स्ट है, तो यहाँ पर झारखंड जो है वो सब्जेक्ट है। वैसे ही 28 स्टेट्स एंड यूनियन टेरिटरी ये जो है सब्जेक्ट है। तो ये वाक्य का वह भाग है जिसमें किसी व्यक्ति या वस्तु की जानकारी होती है, उसे क्या कहते हैं हम? सब्जेक्ट। नेक्स्ट है सेंटेंस का सेकेंड पार्ट होता है प्रेडिकेट। प्रेडिकेट क्या होता है? Something which is said about the subject is called predicate. Something which is said about the subject is called predicate. वाक्य का वह भाग जो कर्ता के बारे में कुछ कहे प्रेडिकेट कहलाता है। वाक्य का वह भाग जो कर्ता के बारे में कुछ कहे प्रेडिकेट कहलाता है। इसके एग्जाम्पल्स हैं Rajni plus eating the food. यहाँ पर सब्जेक्ट क्या है? रजनी। रजनी जो है वहां पर सब्जेक्ट है और प्रेडिकेट क्या है? Is eating the food. तो वाक्य का वह भाग जो कर्ता के बारे में बता रहा है वह है सब predicate. Predicate are underline below. Predicates निम्न है। Jharkhand become a state in 2000, ये इसका प्रेडिकेट पार्ट है और झारखंड इसका सब्जेक्ट पार्ट है। 28 स्टेट एंड 8 यूनियन टेरिटरीज ये सब्जेक्ट है और मेक इन इंडिया इसका प्रेडिकेट है। Generally sentence are 5 type. Sentence के कितने प्रकार होते हैं? 5। सेंटेंस 5 प्रकार के होते हैं। Assertive sentence, interrogative sentence, imperative sentence, optative sentence and exclamatory sentence. Sentence के 5 प्रकार हैं: assertive sentence, interrogative sentence, imperative sentence and optative sentence and exclamatory sentence. First है assertive sentence. A sentence that makes a statement और declaration is called assertive sentence. ठीक है, वह वाक्य जिसमें साधारण रूप से कोई बात या कथन कहा जाए उसे असर्टिव सेंटेंस कहते हैं। वाक्य के अंत में प्रश्नवाचक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। एग्जाम्पल्स है Rohini is an intelligent girl, Ram is not an intelligent boy. ठीक है, यहाँ प्रश्नवाचक चिन्ह नहीं है, यहाँ पर फुल स्टॉप का प्रयोग किया जाता है, फुल स्टॉप का प्रयोग किया जाता है वाक्य के अंत में। नेक्स्ट है interrogative sentence. A sentence which asks question and inquiries about something is called interrogative sentence. इसको हम प्रश्नवाचक वाक्य भी कहते हैं हिंदी में। ठीक है, वे वाक्य जो प्रश्न पूछे या किसी के बारे में खोज करे उसे इंट्रोगेटिव सेंटेंस कहते हैं। Is Sonu an honest boy, what is your name. ठीक है, ये जो है हमारे इंट्रोगेटिव सेंटेंस है। नेक्स्ट है imperative sentence. A sentence which shows order, advice, suggestions, prohibition and request is called imperative sentence. वह वाक्य जिसमें आज्ञा, सलाह, सुझाव, प्रार्थना आदि हो उसे हम इम्परेटिव सेंटेंस कहते हैं। इसके एग्जाम्पल है कम here. Imperative sentence मतलब आज्ञावाचक वाक्य। Please shut the door. Optative sentence. Next है optative sentence. A sentence which show a wish, a blessing और prayer is known as optative sentence. ऐसे वाक्य में इच्छा, प्रार्थना या शुभकामना आदि दर्शाते हों उन्हें ऑप्टेटिव सेंटेंस कहते हैं। ऐसे वाक्य विश या मे से प्रारंभ होते हैं। Wish you happy journey, may you live long. ठीक है, ये कुछ ऑप्टेटिव सेंटेंस के एग्जाम्पल्स हैं। नेक्स्ट है exclamatory sentence. Exclamatory sentence, a sentence which shows mental passions, thoughts, sudden feelings of mind is known as exclamatory sentence. ठीक है, no exclamation is used in the sentence after the word of interjection. वाक्य जो अचानक आए हुए विचारों या मानसिक भावनाओं को प्रकट करे, विस्मयादिक बोधक चिन्ह का प्रयोग होता है। ठीक है, एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस में विस्मयादि बोधक चिन्ह का प्रयोग होता है। Oh Rani is here, hurray, our team has won the match. Next है एग्जाम्पल्स ऑफ टाइप सेंटेंसेस। ठीक है, डिक्लेरेटिव सेंटेंसेस और असर्टिव सेंटेंसेस, इसके एग्जाम्पल्स हैं this is my house, they are my parents. Next sentence है इम्परेटिव सेंटेंस। एग्जाम्पल्स हैं come home as soon as you finish the dance practice, please lend me a pen. ठीक है, lend means a pen. Next है इंट्रोगेटिव सेंटेंस। एग्जाम्पल है when are you going to the park, where is the attendance registered. Exclamatory sentence है oh what a beautiful dress, what a wonderful day. ये इसकी एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस है। नेक्स्ट है नाउन।
A noun is the name of person, place, animal, thing, human quality, idea, experience, feelings. ठीक है, नाउन क्या होता है? A noun is the name of person, place, animal, thing, human quality, idea, experience, feelings. ठीक है, examples of noun to name a person, the prime minister, my sister, a boy. ठीक है, अब प्लेस क्या है? The beach is, Mount Everest, my kitchen, India is a place of noun के एग्जाम्पल्स हैं। नेक्स्ट है name a thing, an idea, the dog, ये name of things, my plate, the movie, ये जो है सब नेम ऑफ थिंग्स के एग्जाम्पल्स हैं। Noun, kinds of noun, noun के प्रकार। नाउन कितने प्रकार के होते हैं? नाउन 5 प्रकार की होती हैं। First of proper noun, second of common noun, third of collective noun, fourth of material noun, fifth of abstract noun. Proper noun किसे कहते हैं? व्यक्तिवाचक संज्ञा। A proper noun is the name of particular person, place और थिंग। किसी व्यक्ति, वस्तु या स्थान आदि के विशेष नाम को प्रॉपर नाउन कहते हैं। Example Delhi University, example Mohan, example New Delhi, example New Zealand और एग्जाम्पल सुपरमैन। नेक्स्ट है common noun. A common noun is the common name of class of person, place और थिंग। कॉमन नाउन जिसमें किसी विषय या खास व्यक्ति, वस्तु या स्थान का बोध हो, उसे जातिवाचक संज्ञा कहते हैं या कॉमन नाउन कहते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल्स हैं mother, father, sister, brother, boy, girl, grandfather, teenager, twin, dog, cat, bear, jacket, television and boats. Next है collective noun. A collective noun is the name of collection of persons और थिंग। किसी व्यक्ति या वस्तु के समूह के नाम को कलेक्टिव नाउन कहते हैं। एग्जाम्पल्स हैं a herd of cattle is passing. Herd मतलब होता है झुंड। The police disappeared the crowd. Crowd a collection of people, army a collection of soldiers, fleet a collection of ships. ये इंपॉर्टेंट है, ये पूछे जाते हैं। क्राउड क्या होता है? A collection of people, army a collection of soldiers, fleet a collection of ships, flock a group of bird और एनिमल्स को फ्लॉक कहते हैं। अ शिप्स भेड़ के झुंड को फ्लीट कहते हैं। Committee a group of members, herd a group of animal झुंड, हर्ड मतलब झुंड। Next jury a body of men sworn to declare the truth in courts of justice. Next है material noun. A material noun is the name of material things. नापी तौली जाने वाली वस्तुओं को मटेरियल नाउन कहते हैं। एग्जाम्पल है is there any water here, please give me a some sugar. ठीक है, नेक्स्ट है abstract noun.
An abstract noun is the name of such type of thing which is not seen or touched. ऐसी चीज़ें जिन्हें हम टच नहीं कर सकते हैं उन्हें हम एब्स्ट्रैक्ट नाउन के संग में रखते हैं। जैसे example is honesty is admirable. Example of abstract nouns: glory, honour, courage, love, truth, honesty, symbolism, puritanism and reflections. Next है converting verbs to abstract noun, converting adjective to abstract noun. तो पहले हम वर्ब्स पढ़ लेते हैं। Converting verbs to abstract noun. Verb है मूव, एब्स्ट्रैक्ट नाउन होगा मूवमेंट। रिफ्लेक्ट है, वर्ब है रिफ्लेक्ट, रिफ्लेक्शन उसका abstract noun. Perceive, perception. Conscious, consciousness. Verb है अपीयर, now abstract noun है अपीयरेंस। वर्ब है resist, resistance. Appoint, appointment. Enjoy, enjoyment, इसका एब्स्ट्रैक्ट नाउन है। वैसे ही अब हम कुछ एडजेक्टिव्स को एब्स्ट्रैक्ट नाउन में बदलेंगे। एडजेक्टिव है brave, abstract noun bravery. Truth, abstract noun truthful. Honest, honesty. Weak, weakness. Happy, happiness. Sad, sadness. Mad, madness. Responsible, responsibility. Possible, possibility. Probable, probability. Option है able, ability. Independent, independence. Free, freedom. Silent, silence. Next है modern classification of noun. Modern classification के हिसाब से नाउन तीन प्रकार की होती है, proper noun, countable noun, uncountable noun. Proper noun क्या होती है? A proper noun is the name of a particular person, place, animal, day, month and things. किसी खास व्यक्ति, स्थान, जानवर, दिन, महीना, वस्तु आदि के नाम को प्रॉपर नाउन कहते हैं। एग्जाम्पल है Sita has a bag, Sunday is a holiday. Countable noun क्या होती है? ऐसी नाउन जिन्हें गिना जा सकता है, noun that can be counted. Our car is back, the girls are tall. ठीक है, तो यहाँ पर कार काउंटेबल नाउन है, गर्ल्स काउंटेबल नाउन है। अनकाउंटेबल नाउन वो होती हैं जिन्हें गिना नहीं जा सकता, noun that can not be counted. ठीक है, I want some water, अब वाटर को जो है हम काउंट नहीं कर सकते। Please give me some salt, salt को हम काउंट नहीं कर सकते हैं। Uncountable noun water, rice, coffee, information, money, advice, luggage, furnitures, ये कुछ इंपॉर्टेंट नाउन है अनकाउंटेबल।
नंबर्स। नंबर्स दो प्रकार के होते हैं, सिंगुलर नंबर और प्लूरल नंबर्स। नंबर्स के आधार पर नाउन को दो प्रकार बांटा गया है, noun singular numbers, noun plural number. ठीक है, singular numbers denotes a one person और things. Example boy, girl, tree, cat etcetera. Next है प्लूरल नंबर। प्लूरल नंबर जिस numbers denotes more than one person और थिंग, एक से अधिक वस्तुओं का बोध हो वहां पर प्लूरल नंबर है। Example boys, girls, trees, cat. ठीक है, नेक्स्ट है सिंगुलर से प्लूरल बनाने के नियम। सिंगुलर नाउन के अंत में समानता एस जोड़कर प्लूरल बनाया जाता है। एग्जाम्पल बॉयज, बॉय का बॉयज, चेयर का चेयर्स, काउ का काउज, पेन का पेन्स, टेबल का टेबल्स, कार का कार्स, डक का डक्स, बेल्ट का बेल्ट्स। यदि सिंगुलर नाउन के अंत में S, SH, SS, CH, X और ओ हो तो प्लूरल बनाते समय ES लगाते हैं। अगर सिंगुलर नाउन के अंत में S, SH, SS, CH, X और ओ हो तो प्लूरल नाउन बनाते समय ES लगाते हैं। Singular bus, plural buses, dish dishes, branch branches, bus buses, box boxes, tomato tomatoes, glass glasses, box boxes, apple apples. Third number है रूल्स। रूल थर्ड है कुछ सिंगुलर नाउन जिनके अंत में ओ हो तो भी प्लूरल बनाते समय एस लगाते हैं। अगर नाउन्स के अंत, सिंगुलर नाउन्स के अंत में ओ होगा तभी प्लूरल बनाते समय एस लगाएंगे। Example dynamo, dynamis, photo, photos, photo होगा यहाँ पर, एस नहीं होगा। Kilo, kilos, solo, solos. Next है यदि सिंगुलर नाउन के अंत में वाई हो तो बहुवचन प्लूरल बनाते समय वाई के जगह IES लिखते हैं, परंतु वाई से पूर्व यदि कोई वॉवेल होगा, वॉवेल A E I O U होगा तो प्लूरल बनाते समय एस लगाते हैं। तो सिंगुलर नाउन्स के अंत में अगर वाई होगा तो वाई को IES में बदल देंगे, IES में, लेकिन अगर वाई से पूर्व कोई वॉवेल होगा तो फिर वहां पर एस लगाएंगे। जैसे कि बेबी, बेबीज, सिटी, सिटीज, लेकिन डंकी, डंकी में वाई के पहले वोवेल है इसलिए यहाँ पर डंकीज होगा, डे, डेज होगा। नेक्स्ट है रूल नंबर 5, यदि सिंगुलर नाउन के अंत में एफ और एफ ई हो तो प्लूरल बनाते समय एफ और एफ ई को वी में बदलकर एस और ES लगाते हैं। Example thief, thieves, wife, wives, loaf, loaves, knife, knives.
नेक्स्ट रूल है, कुछ सिंगुलर नाउन में आए हुए वॉवेल को बदल देते हैं। Example man, men, tooth, teeth, mouse, mice, goose, geese. Next है 7, सिंगुलर नाउन के अंत में मत लगाकर प्लूरल बनाते हैं। Ox, oxen, fox, foxen, EN लगाकर लिखा है यहाँ पर। नेक्स्ट है एस लगाकर प्लूरल नाउन भी बनाया जा सकता है, जैसे कि MLAs, VIPs, CMS। कुछ नाउन के सिंगुलर तथा प्लूरल समान होते हैं। एग्जाम्पल है aircraft, code, score, deer. Next है कुछ नाउन प्लूरल के रूप में ही प्रयोग लाए जाते हैं। एग्जाम्पल्स है सीजर्स, आर्म्स, स्पेक्टिकल्स, बिलियर्ड्स। तो ये कुछ ऐसे नाउन्स हैं और इम्पॉर्टेंट भी हैं जो नाउन हमेशा प्लूरल रहते हैं, ये कभी सिंगुलर फॉर्म में यूज ही नहीं किए जाते हैं। ऐसे सेंटेंस जो पेयर्स में होते हैं, ऐसी चीज़ें जो पेयर में होती हैं, जैसे सीजर्स, सीजर्स के दो पार्ट होते हैं ना, तो ये पेयर्स। वैसे ही स्पेक्टिकल दो पार्ट होते हैं, बिलियर्ड्स है ना। कुछ नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 9, मतलब रूल 11, कुछ नाउन्स प्लूरल के रूप में होते हुए भी सिंगुलर के रूप में प्रयोग में लाए जाते हैं, जैसे फिजिक्स, इनिंग्स, न्यूज, पॉलिटिक्स। ठीक है, कुछ नाउन प्लूरल होते हैं लेकिन ये सिंगुलर माने जाते हैं। ये नाउन दिखते हैं प्लूरल, ये प्लूरल की तरह दिख रहे हैं लेकिन होते ये सिंगुलर है, ये सिंगुलर नाउन है, दिखते ये प्लूरल की तरह है लेकिन यूज सिंगुलर की तरह होते हैं। नेक्स्ट है कुछ कलेक्टिव नाउन्स सिंगुलर में होते हुए भी प्लूरल फॉर्म में प्रयोग लाई जाती है। कलेक्टिव नाउन्स जो होते हैं ये सिंगुलर भी होते हैं लेकिन प्लूरल में प्रयोग लाए जाते हैं। Example ex cattle, people, gentry, poultry. Next है कुछ नाउन का सिंगुलर में एक अर्थ होता है तथा प्लूरल में दो अर्थ होते हैं। कुछ नाउन ऐसे होते हैं जिनका सिंगुलर में एक अर्थ होता है तथा प्लूरल में दो अर्थ होते हैं, जैसे आर्म, आर्म्स, स्पेक्टिकल, आर्म बाह, आर्म्स बाह और शस्त्र, स्पेक्टिकल दृश्य और स्पेक्टिकल्स दृश्य या चश्मा, दो दो अर्थ रखता है। पेन दर्द, पेन्स जो है दर्द और प्रवाह। मैनर तरीका, मैनर्स तरीका, तरीके या शिष्टाचार। नेक्स्ट है 14, कुछ नाउन का सिंगुलर रूप में दो अर्थ होते हैं तथा प्लूरल रूप में एक अर्थ होता है। सिंगुलर लाइट प्रकाश, lamp, plural lights lamp. Powder धूल, दवा, पाउडर्स दवा। प्रैक्टिस आदत या व्यायाम, प्रैक्टिस आदत। एब्स्ट्रैक्ट नाउन के बहुवचन नहीं होते। कुछ एब्स्ट्रैक्ट नाउन जो होती हैं उनके बहुवचन नहीं होते, जैसे होप, चैरिटी, काइंडनेस और डेथ, इनके बहुवचन नहीं होते हैं। Kindness, act of kindness, जब इन्हें बहुवचन के रूप में प्रयोग करते हैं तो इनके रूप को चेंज कर देते हैं। जैसे काइंडनेस को लिखेंगे एक्ट ऑफ काइंडनेस, प्रोवोकेशंस को लिखेंगे केस ऑफ प्रोवोकेशन। धातुओं के प्लूरल नहीं होते, जो धातु मेटल्स होते हैं उनके प्लूरल नहीं होते हैं। एग्जाम्पल कॉपर, टिन, वुड, इनके प्लूरल नहीं बनाए जा सकते हैं। नेक्स्ट है, जब इन्हें प्लूरल में प्रयोग करना होता है तो कॉमन नाउन के रूप में प्रयोग करते हैं, जैसे woods, forests, coppers, copper coin और रॉड, इसको ऐसे लिखते हैं। नेक्स्ट है पर्सन। अंग्रेजी में तीन प्रकार के पर्सन्स होते हैं, first person, second person, third person. First person, second person, third person. First person is the person speaking, बोलने वाले को फर्स्ट पर्सन कहते हैं। जैसे एग्जाम्पल है आई और we. Second person is the person spoken, सुनने वाले को सेकेंड पर्सन कहते हैं, जैसे you. Third person, the third person is the person spoken about, जिसके बारे में चर्चा हो रही होती है उसे थर्ड पर्सन कहते हैं। ही, she, it, दे, ये थर्ड पर्सन के एग्जाम्पल्स हैं। नेक्स्ट है जेंडर्स। इंग्लिश में जेंडर चार प्रकार के होते हैं, masculine gender, feminine gender, common gender, neutral gender. ठीक है, masculine gender, the word that denotes a male sex is called masculine gender, जिससे पुरुष जाति का बोध होता है इसे मैस्कुलिन जेंडर कहते हैं। एग्जाम्पल्स हैं boy, lion, dog, brother. Feminine gender, the word that denotes a female sex called feminine gender, जिस सबसे स्त्री जाति का बोध होता है इसे फेमिन जेंडर कहते हैं, जैसे गर्ल्स, बिच, सिस्टर। नेक्स्ट है common gender, the word that denotes either male और female is called common gender, जिससे दोनों का बोध हो उसे कॉमन जेंडर कहते हैं। एग्जाम्पल स्टूडेंट, स्टूडेंट मेल भी होती है, स्टूडेंट फीमेल भी होती है। Doctor, lawyer, driver. Next है neuter gender, the word that denotes an object without life is called neuter gender, जिस सबसे नर नारी का बोध हो उसे न्यूटर जेंडर कहते हैं। बैग, ऑयल, चेयर, वुड ना हो उसे न्यूटर जेंडर कहते हैं। ठीक है, masculine gender is feminine gender by using entirely different word. Masculine से फेमिन कैसे बनाते हैं? किंग का फेमिन होता है क्वीन, बक का डो, डॉग का बिच, बॉल का काउ। सफिक्स लगा करके भी कुछ मैस्कुलिन जेंडर्स को फेमिन जेंडर में चेंज किया जाता है। पोएट का पोएटेस, ऑथर का ऑथरेस, हॉस्ट का हॉस्टेस, जीव का जीविस। नेक्स्ट है मैस्कुलिन से फेमिन बनाने के लिए ESSS भी लगाते हैं। एक्टर का एक्ट्रेस, टाइगर का tigress. By placing a word before and after, masculine और से फेमिन बनाने के लिए उसके पहले या बाद में एक वर्ड लगा करके, जैसे बुल काफ तो काउ काफ, बुल काफ को cow calf, cook sparrow, hen sparrow, he goat, she goat.
नेक्स्ट है एक्टर का एक्ट्रेस, मैस्कुलिन जेंडर से feminine gender, masculine feminine. Bachelor का फेमिन स्निस्टर, बॉय का feminine girl, bridegroom bride, brother sister, conductor conductress, count countess, czar czarine, dad mom, daddy mummy, duke duchess, host hostess, husband wife, king queen, man woman, master mistress, murderer murderess, nephew niece, poet poetess, police woman, prince princess, sir madam, son daughter, uncle aunt, wizard witch. Noun case. The case of noun और pronoun show its relation to other words in sentence. Case की दृष्टि से नाउन को तीन भाग में बांटा गया है। पहला होता है नॉमिनेटिव केस, दूसरा ऑब्जेक्टिव केस, तीसरा होता है पजेसिव केस। नॉमिनेटिव केस कर्ता कारक, ऑब्जेक्टिव केस कर्म कारक, पजेसिव केस संबंध कारक। नॉमिनेटिव केस क्या होता है? When a noun or pronoun is used to as the subject of verb, it placed in the nominative case. जब कोई नाउन या प्रोनाउन किसी क्रिया या कर्ता के रूप में प्रयुक्त होता है तब नाउन या प्रोनाउन नॉमिनेटिव केस में आता है, जिसे हम कर्ता कारक कहते हैं। जैसे Rohini Bola is playing, the child is laughing. Next है objective case. When a noun pronoun is used as the object of verb और preposition is placed in the objective case. जब कोई नाउन या प्रोनाउन किसी वर्ब या प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट के रूप में प्रयुक्त होता है तो उसे ऑब्जेक्टिव केस कहते हैं। Example, Rohini eats bread, Siddhant teaches Sonu. Next है possessive case. When the form of noun shows possessions or relation with something, it is placed in possessive case. जिस रूप से अधिकार या संबंध का बोझ हो उसे पजेसिव केस कहते हैं। Rohini car is new, he is Rani father, Sonu is my brother. Next है किसी क्रिया के आगे कौन हु लगाकर जो प्रश्न बनता है उसका अंतर नॉमिनेटिव केस कहलाता है, जो नाउन या प्रोनाउन ट्रांजिटिव वर्ब या प्रीपोजिशन के बाद कहलाता है। वाक्य में किसी क्रिया के साथ किसको हुम लगाकर प्रश्न करने पर जो उत्तर मिलता है उसे ऑब्जेक्टिव केस कहते हैं। नेक्स्ट है किसी नाउन के साथ हुज लगाकर प्रश्न करने पर जो उत्तर मिलता है उसे पॉजिटिव केस कहते हैं। नॉमिनेटिव केस के we possessive case में our, you, your, he, his, she का पॉजिटिव केस हर, it का पॉजिटिव केस it's, दे का पॉजिटिव केस there, our का पॉजिटिव केस यस, your का पॉजिटिव केस पॉजिटिव प्रोनाउन का ऑब्जेक्टिव केस होगा अवर्स का अस, योर्स का you, his का हिम, हेयर्स का हर, एक्स का it, theirs का देम।
पजेसिव केस बनाने के कुछ नियम इस प्रकार हैं। Rules 1, living being singular noun के अंत में एस जोड़कर, जितने भी लिविंग बीइंग होंगे, लिविंग बीइंग सिंगुलर नाउन होंगे, उनके बीच उनके अंत में एस लगा के, जैसे गौतम्स पेन, गौतम की कलम, the cows milk, गाय का दूध, the boys book, लड़के की किताब। तो ये सब्जेक्टिव केस को पॉजिटिव केस बनाया जा रहा है। नेक्स्ट है प्लूरल नाउन के अंत में एस ना हो तो उसके अंत में एस जोड़कर भी पॉजिटिव केस बनाया जाता है। Example women's college, children's schools, men's club. Next है प्लूरल नाउन के अंत में एस हो तो उसमें अपॉस्ट्रोफी जोड़कर। Example boys school, cow's tail. Noun living things के साथ ऑफ का प्रयोग किया जाता है, ना कि एस का। तो जो नाउन नहीं है, नॉन लिविंग थिंग है। नॉन लिविंग थिंग्स के साथ ऑफ का प्रयोग किया जाता है, ना कि एस का। तो जैसे example the school of village, ऊपर तो जो है एस या एस का प्रयोग किया जा रहा था लिविंग थिंग्स के साथ, लेकिन जो नॉन लिविंग थिंग्स हैं उनके साथ ऑफ का प्रयोग किया जाएगा। The school of the village, गांव का school. The water of the well, कुएं का पानी। The heap of garbage, कूड़े का ढेर। Subject, object, possessive adjective and possessive pronoun. ठीक है, सब्जेक्ट क्या है? आई, ऑब्जेक्ट होगा मी, पजेसिव एडजेक्टिव होगा माई और पजेसिव प्रोनाउन होगा माइन। You subject है, ऑब्जेक्ट होगा you, possessive adjective your, possessive pronoun yours. Subject he, object him, possessive adjective his, possessive pronoun his. Subject she, object her, possessive adjective her, possessive pronoun hers. Subject it, object it, possessive adjective its, possessive pronoun नहीं होता है। Subject we, object us, possessive adjective our, possessive pronoun ours. They, them, their और theirs. तो नाउन खत्म हुआ। अब नेक्स्ट है प्रोनाउन। प्रोनाउन क्या है? A pronoun is a word which is used in a place of noun. Noun के स्थान पर जो शब्द यूज होते हैं उन्हें प्रोनाउन कहते हैं। Kinds of pronoun. Option 1 personal pronoun, option second reflexive pronoun, option third emphatic pronoun, option fourth possessive pronoun, option fifth demonstrative pronoun, option 6 interrogative pronoun, option 7 relative pronoun, option 8 indefinite pronoun, option 9 distributive pronoun, option 10 reciprocal pronoun. Personal pronoun क्या आता है? पर्सनल प्रोनाउन वो होते हैं pronoun which are used in place of names और persons things called personal pronoun. वह प्रोनाउन जो किसी व्यक्ति या वस्तु के लिए प्रयोग किया जाता है उसे पर्सनल नाउन प्रोनाउन कहते हैं, नाउन नहीं।
Example I, we, you, he, she, it, they. Next है reflexive pronoun. The pronoun myself, ourself, yourself, yourselves, himself, herself, itself, themselves are known as reflexive pronoun. The pronouns reflect the action of verb on the subject itself. जब वाक्य में सेल्फ प्रोनाउन के प्रयोग से काम करने या का प्रभाव तथा स्वयं कर्ता पर पड़ना प्रतीत हो तब हम इसे रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन कहेंगे। ऐसे प्रोनाउंस जिसके द्वारा वाक्य में कार्य करने का प्रभाव जो है कर्ता पर दिखाई दे उसे हम रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन कहेंगे। जैसे एग्जाम्पल्स थे myself, ourself, yourself, yourself, himself. ठीक है, एग्जाम्पल्स हैं he spoiled himself, you hurt yourself. Emphatic pronoun. Emphatic pronouns are pronouns used for sake of emphasis और नाउन्स और प्रोनाउंस। जब रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन नाउन या प्रोनाउन पर जोर देने के लिए प्रयोग किए जाए तब ऐसे प्रोनाउन को एम्फेटिक प्रोनाउंस कहते हैं। ठीक है, एग्जाम्पल है he himself did this, they themselves took the decision. ठीक है, तो इसे एम्फेटिक प्रोनाउन कहते हैं। नेक्स्ट है possessive pronoun. The pronoun which is used to denote possession और ownership is called possessive pronoun. जिस प्रोनाउन का प्रयोग अधिकतर स्वामित्व का बोध कराने के लिए किया जाता है उसे पजेसिव प्रोनाउन कहते हैं। Example, this table is mine, that is yours. Next है demonstrative pronoun. Demonstrative pronoun point of the person और थिंग्स फॉर which they stand. जिस प्रोनाउन का प्रयोग किसी व्यक्ति या वस्तु को सूचित करने के लिए किया जाता है उसे डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन कहते हैं। Example, this is a bag, these are apples. This, that, these, those मुख्य डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउंस हैं। डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउंस कौन से हैं? This, that, these और दोज, ये सब जो है डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउंस हैं। नेक्स्ट है interrogative pronouns. The pronoun which is used to ask a question is called an interrogative pronoun. जिस प्रोनाउन का प्रयोग प्रश्न पूछने के लिए किया जाता है उसे इंट्रोगेटिव प्रोनाउन कहते हैं। Example, who, which, what interrogative pronouns है। Who has written this letter, which of the pens do you want. Next है relative pronoun. The relative pronoun stand instead of noun and also join sentence. Relative pronouns उसके कहते हैं जो नाउन की जगह पर यूज होता है और सेंटेंस को जोड़ने का कार्य करता है। जैसे who, whom, which, whose, that, ये रिलेटिव प्रोनाउंस है। नेक्स्ट एग्जांपल है the lady who is pink sari is my mother. The lady who is Who is, तो यहाँ से वाक्य को जोड़ने का काम कर रहा है ना। This is the boy to whom all we love, तो ये रिलेटिव प्रोनाउंस है। नेक्स्ट है indefinite pronoun. Indefinite pronouns refer to person or things in a vague or general way, they do not refer them in a particular. जिस प्रोनाउन से किसी निश्चित व्यक्ति या वस्तु का बोध ना हो उसे इनडेफिनिट प्रोनाउन कहते हैं। Example, one should keep one's promise, one should keep one's promise, none is permitted to leave the place. जिस प्रोनाउन से किसी निश्चित व्यक्ति या वस्तु का बोध ना हो, ठीक है, तो one should keep one's promise. Next है distributive pronoun. When each, either and neither are used to pronounce they are called distributive pronouns. When each, either, neither, ये इसके एग्जाम्पल्स हैं। जब ईच, आइदर या नाइदर का प्रयोग प्रोनाउन के फॉर्म में हो तो उसे डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउंस कहते हैं। इनका प्रयोग दो या दो में से एक को अलग करने के लिए किया जाता है। डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउंस का प्रयोग कब किया जाता है? जब दो या दो से अधिक चीजों को अलग किया जाता है। Example, each of the boy is laborious, men take each other's measures when they react. तो यहाँ पर ईच ऑफ the boys मतलब सब में से दो में कई में से एक सबको बताया गया ना कि each of the boy is laborious. Next है reciprocal pronoun. Each other and one another are called reciprocal pronouns. Each other, one another are reciprocal pronouns. Radha and Krishna loan each other, the four brothers loan one other. तो ये रेसिप्रोकल प्रोनाउंस है। नेक्स्ट है adjective. An adjective is a word which is qualifies a noun or pronoun. ठीक है, एडजेक्टिव क्या है? Adjective is a word which is qualifies noun or pronoun. जो नाउन और प्रोनाउंस की विशेषता बताते हैं उन्हें एडजेक्टिव कहते हैं। तो काइंड ऑफ एडजेक्टिव, एडजेक्टिव के टाइप्स कितने प्रकार के होते हैं? फर्स्ट है एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी, सेकंड है एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी, थर्ड है एडजेक्टिव ऑफ नंबर, फोर्थ है डेमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव, फिफ्थ है पजेसिव एडजेक्टिव, सिक्स्थ है डिस्ट्रीब्यूटिव एडजेक्टिव, सेवेंथ है इंट्रोगेटिव एडजेक्टिव, नेक्स्ट है प्रॉपर एडजेक्टिव एंड नेक्स्ट है एम्फेसाइजिंग एडजेक्टिव। ठीक है, ये सब एडजेक्टिव्स के प्रकार हैं। क्वालिटी ऑफ एडजेक्टिव किसे कहते हैं? Adjective of quality shows the quality of person or things. जो किसी व्यक्ति या वस्तु के गुण, दशा, अवस्था को बोध होता है उसे एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी कहते हैं। Example, Rohini is a beautiful, Nirbhay is brave, the car is old. ये क्या है? Quality of adjective. Beautiful क्या है? Quality of adjective. Brave क्या है? Quality of adjective. Next है adjective of quantity. Adjective which tell us the quantity of thing is called an adjective of quantity. Adjective से जिससे किसी वस्तु की मात्रा का बोध होता है उसे एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी कहते हैं।
Example, the whole property was divided, the Rishabh eaten all the bread. तो ये क्या है? Gautam has sufficient money. ये जो है एडजेक्टिव्स हैं, क्वांटिटी एडजेक्टिव। नेक्स्ट है adjective of numbers. Adjective of numbers और numeral adjective indicate how many person और things are met and in what order they stand. जिस एडजेक्टिव से व्यक्ति या वस्तु की संख्या या क्रम का बोध हो उसे एडजेक्टिव ऑफ नंबर्स या न्यूमरल एडजेक्टिव कहते हैं। एग्जाम्पल्स हैं, Rani was the first women to come, the horse has an one tail and two eyes, Rohini has a few pens. Demonstrative adjective क्या है? Adjective which are used to point out some person और things are called demonstrative adjective. Adjective जिनका प्रयोग व्यक्ति या वस्तु को सूचित या इंगित निर्देशित करने के लिए किया जाता है उन्हें डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव कहते हैं। This boy will stand first, such men are not faithful, I do not want to leave that house. Demonstrative adjective क्या है? जिनका प्रयोग व्यक्ति या वस्तु को सूचित या इंगित करने के लिए किया जाता है। तो ये क्या है? दिस, सच, ये जो है डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव है। Possessive adjective. Possessive adjective shows the possession और ऑनरशिप। ऐसे एडजेक्टिव जो अधिकार और स्वामित्व को दिखाते हैं उन्हें पजेसिव एडजेक्टिव कहते हैं। एग्जाम्पल है this is my village, my क्या है? Possessive adjective. His mother is healthy, her room is clean. ठीक है, ये पजेसिव एडजेक्टिव है। नेक्स्ट है distributive adjective. Distributive adjective each, every, each, every, either, neither are called distributive adjective when they are followed by a noun. ठीक है, इनके एग्जाम्पल इस प्रकार है। Each student has a dictionary, either boys is able to do this, every man is a mortal, neither road was clear. तो कहा गया है कि जब ईच, एवरी, आइदर और नाइदर के बाद कोई नाउन होगा तो वहां से डिस्ट्रीब्यूटिव एडजेक्टिव कहेंगे। तो यहाँ पर देखिए ईच के बाद स्टूडेंट नाउन है, आइदर के बाद बॉय नाउन है, एवरी के बाद मैन नाउन है, नाइदर के बाद रोड नाउन है। नेक्स्ट है interrogative adjective. Adjective which is are used with nouns to ask question are called interrogative adjective. What, which, whose are in interrogative adjective. जिस एडजेक्टिव के साथ छवनत का प्रयोग कर प्रश्न पूछा जाए उसे इंट्रोगेटिव एडजेक्टिव कहते हैं। What, which, whose ये जो है इंट्रोगेटिव एडजेक्टिव्स के एग्जाम्पल्स हैं। Whose pen is this, which shirt is your, what name do you want to speak. Next है Proper adjective. Proper adjective क्या है? Adjective made from proper nouns are called proper adjective. Proper noun जो एक विशेषता बताते हैं, व्यक्ति विशेष की विशेषता बताते हैं, उसे प्रॉपर नाउन कहते हैं। एग्जाम्पल क्या है? Rohini is an Indian citizens, he is a Russian leader. तो ये प्रॉपर एडजेक्टिव्स हैं। नेक्स्ट है emphasizing adjective. Adjective which are used to express emphasis on the noun. जो नाउन को एम्फेसाइज करने के लिए यूज किए जाते हैं उन्हें एम्फेसाइजिंग एडजेक्टिव कहते हैं। एग्जाम्पल है Rohini has been living in the very same street for 5 years. I did it with my own choice. This is the very book I wanted. ठीक है, तो ये क्या है? वेरी ऑन, वेरी बुक, ये सब जो है एम्फेसाइजिंग एडजेक्टिव, क्योंकि ये एम्फेसाइज कर रहे हैं, ये नाउन को एम्फेसाइज कर रहे हैं। नेक्स्ट पार्ट है verb. A verb is a word which denotes an action, state or possession. Verb is a word which denotes an action, state or possession. Verb एक ऐसा वर्ड है जिससे किसी कार्य के होने का अधिकार या अवस्था का बोध होता है। Sonu reads a book, Rohini eats sweets, Dasharath was a great king, I feel cold. Verb दो तरह की होती है, मेन वर्ब और ऑक्सिलरी या हेल्पिंग वर्ब। मेन वर्ब या ऑर्डिनरी वर्ब, ऑक्सिलरी या हेल्पिंग वर्ब। ठीक है, मेन वर्ब दो प्रकार की होती हैं। अब मेन वर्ब के भी दो पार्ट होते हैं, एक तो होती है फाइनाइट वर्ब, दूसरी होती है नॉन फाइनाइट या इनफाइनाइट वर्ब। ठीक है, फाइनाइट वर्ब क्या होती है? A finite verb is that, एक तो ये मेन वर्ब हो गई और दूसरी होगी हेल्पिंग वर्ब। हेल्पिंग वर्ब मतलब is, am, are, do, does, was, were, ये सब जो है हेल्पिंग वर्ब है जो किसी चीज को हेल्प कर रही। और मेन वर्ब क्या हो जाएगी, जैसे कि प्ले, प्ले, ईट, प्ले, ईट, ये सब जो है हेल्प मेन वर्ब है। मेन वर्ब दो तरह की होती है, finite verb and non finite verb, infinite verb. Finite verb क्या होती है? A finite verb is that which is change its form according to the number, person and tenses of its subject. Finite verb and subject के नंबर या पर्सन्स को टेंस के साथ चेंज करा जाता है। ठीक है, एग्जाम फाइनाइट वर्ब क्या हो गई, जो अपने सब्जेक्ट के नंबर, पर्सन और टेंस के साथ चेंज हो जाती है, उन्हें फाइनाइट वर्ब कहते हैं। Example, I am a teacher, he is a student, they are players. ठीक है, ये हो गई finite verb. Non finite verb क्या होती हैं? A non-finite verb is that which does not change its form according to the numbers, person and tenses of its subject. Non-finite verb जो होती हैं वो अपने numbers, subjects और पर्सन्स के हिसाब से चेंज नहीं होती हैं। Example, I want to learn English, he wants to learn English, they wants to learn English. Difference between finite and non-finite verb. Finite verb form act as a verb. Non-finite verb forms do not act as a verb. Finite verbs act as the main verb of an sentence or clause. Non-finite verb act as a noun, adjective and adverb. Finite verbs is indicate number, person and tenses. Non-finite verbs do not indicate number, person and tenses. Finite verbs are marked by inflections. Non-finite verbs remain unchanged. Finite verbs are used in the present tense and past tense. Non-finite verbs are used in gerund and participle. ठीक है, फाइनाइट वर्ब्स होती है वो प्रेजेंट टेंस और पास्ट टेंस में यूज होती है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इंपॉर्टेंट पॉइंट में मार्क कर लेना इसका। प्रेजेंट टेंस और पास्ट टेंस में यूज होती है और नॉन फाइनाइट वर्ब जो होती है वो इन्फिनिटिव, जिरंड और पार्टिसिपल्स के रूप में यूज होती हैं। ठीक है, फाइनाइट वर्ब को दो भागों में बांटा जाता है, पहली होती है ट्रांजिटिव वर्ब और दूसरी होती है इंट्रांजिटिव वर्ब। ट्रांजिटिव वर्ब मतलब सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया वाला हाल है, जो हिंदी में होती है ना सकर्मक क्रिया अकर्मक क्रिया। तो they transitive verb, the verb used with an object is called transitive verb, और जब वर्ब के बाद ऑब्जेक्ट का प्रयोग हो तो उसे ट्रांजिटिव वर्ब कहते हैं। और जिस वर्ब के साथ, जैसे example Rohini plays cricket, subject verb object, subject subject verb object. I like the seasons of winter, you have helped my family, ये फाइनाइट वर्ब है। इंट्रांजिटिव वर्ब क्या होती है? The verb used without an object is called intransitive verb. जिस वर्ब के बाद ऑब्जेक्ट का प्रयोग नहीं होता उस वर्ब को इंट्रांजिटिव वर्ब कहते हैं। Ram goes, she sleeps, Mohan laughs. कुछ ऑक्सिलरीज वर्ब्स होती हैं, primary auxiliary, present, past. Auxiliary verb है be, have, is, are, am, was, were, has, have, had. Modals होती हैं can, can, could, may, may, might, shall, shall, should, will, will, would, must, must, ought to, ought to, need, need, used to, used to, dare, dore. ये इंपॉर्टेंट है, डोर जो है प्रेजेंट में इसको डोर बोलते हैं।
नेक्स्ट है adverb. An adverb is a word that qualifies, modifies the meaning of verb, adjective or another. वह शब्द जो किसी वर्ब, एडजेक्टिव या दूसरे एडवर्ब की विशेषता बताए उसे एडवर्ब कहते हैं। Kind of adverb, adverb of time, adverb of frequency, adverb of place, adverb of degree, adverb of manner, adverb of affirmation and negation, adverb of reason, interrogative adverb, relative adverb, adverb of time. Adverb of time shows the time of an action, they answer the question when. Adverb of time से क्रिया के संपादन होने के समय का बोध होता है, क्रिया कब हुई होती है या होगी का बोध होगा। I will go to school tomorrow, I want to be Delhi yesterday. Adverb of frequency, जिससे पता चले कि क्रिया how many times और how frequently an action takes place, मतलब कितनी बार और कितनी टाइम्स ये हुआ है, ये एक्शन हुआ है, जिसे जो बताता है उसे एडवर्ब ऑफ फ्रिक्वेंसी कहते हैं। एग्जाम्पल है he attend the classes, ये गलत लिखा हुआ है, classes CLASSES, he attend the classes. I have always helped you, I have always helped you. Adverb of place, adverb of place क्या होती है? Adverbs of place indicate where or what place an action is performed. कार्य के संपादन के स्थान का बोध होता है, उसे पता कार्य कहाँ हुआ है, ठीक, कितनी फ्रिक्वेंसी में हुआ है, कब हुआ है, उसे टाइम कहेंगे। फ्रिक्वेंसी में हुआ है उसे एडवर्ब, फ्रिक्वेंसी में हुआ है तो उसे फ्रिक्वेंसी कहेंगे, और जहाँ पर प्लेस का अंदाजा होगा उसे एडवर्ब ऑफ प्लेस कहेंगे। नेक्स्ट है adverb of degree. Adverb of place के एग्जांपल जैसे प्लीज कम here, बहुत मिसप्रिंट है इस किताब में, here, he went far, he went far. Next है एडवर्ब डिग्री और quantity. Adverb of degree indicate the degree of an action or adjective or an adverb. They answer the question how much or in what degree to what extent. Adverb degree से यह बोध होता है कि किसी एक्शन, एडवर्ब ऑफ डिग्री या एडवर्ब की तीव्रता, इंटेंसिटी किस हद तक है या कितनी है, मतलब उसकी इंटेंसिटी के बारे में पता चलता है तो उसे एडवर्ब ऑफ डिग्री कहते हैं। The tea is rather hot, the cow is most useful. तो रैदर ये जो बता रहा है ना कि उसकी जो इंटेंसिटी है वो बहुत ज़्यादा है। The tea is rather hot, बहुत ज़्यादा ही हॉट है। The cow is the most useful, most जो है यहाँ पर इसकी इंटेंसिटी को बढ़ा रहा है, यूजफुल की इंटेंसिटी को बढ़ा रहा है। Adverb of manner, adverb of manner tell how or in what manner an action is done. Adverb of manner से पता चलता है कि क्रिया का संपादन किस ढंग से या कैसे होता है। She writes a beautifully, the child slept soundly, the child slept soundly. I think यहाँ सडनली होगा। नेक्स्ट है relative adverb. Relative adverb modify the verb following them and at the same time they join two sentences together. जब दो सेंटेंसेस को जोड़ रही होती है उसे रिलेटिव एडवर्ब कहते हैं। The English language feature three relatives adverbs. यहाँ पर तीन रिलेटिव्स एडवर्ब्स हैं इंग्लिश में, वेयर, वर एंड when. ये तीन मोस्ट ये रिलेटिव्स एडवर्ब्स हैं। This is the field where I play. देखो दो सेंटेंसेस को जोड़ रही है। I do not know when he will return. Where, way, why, when, ये जो है रिलेटिव्स एडवर्ब्स हैं। Degree of comparison. When an adjective and adverb change in form to shown comparison, it's called degree of comparison. Examples हैं। डिग्री ऑफ कंपैरिजन तीन प्रकार की होती है, एक पॉजिटिव, एक कंपैरेटिव, एक सुपरलेटिव। ठीक है। Positive degree, when an adjective और adverb remains in its base from it, it is placed in the positive degree. जब कोई एडजेक्टिव या एडवर्ब अपने मौलिक रूप में रहता है तो उसे पॉजिटिव डिग्री कहते हैं। Rohini is a faithful friend. This is an old car. Siddhant write beautifully. He talks loudly. Comparative degree, when an adjective or adverb remain in its base from it placed in the positive degree. जब एडजेक्टिव एडवर्ब से दो व्यक्ति या वस्तु में तुलना हो तो उसे वहां पे comparative degree. This boy is better than that boy, better than that boy. America is richer than many countries. Next is superlative degree. When an adjective or an adverb is used to compare the qualities of more than two person. Comparative जब दो की बात होगी और सुपरलेटिव जब दो से ज़्यादा की बात होगी। तो सुपरलेटिव जब एडजेक्टिव या एडवर्ब से दो या दो से अधिक वस्तु के गुणों की तुलना होती है तो वहाँ सुपरलेटिव डिग्री होती है। Example, Tendulkar is the best player in the team. Full teams में से कंपैरिजन हो रहा है तो यहाँ पर best player. Russia is the oldest friend of India. He wrote the most accurately. America is the most powerful country in the world. Comparative और सुपरलेटिव डिग्री बनाने के नियम, रूल्स हैं। फर्स्ट रूल्स है अ सिलेबल अधिकांश एडजेक्टिव्स एडवर्ब्स में जोड़कर कंपैरेटिव तथा EST जोड़कर सुपरलेटिव बनाते हैं। ठीक है, तो ज़्यादातर ER यहाँ पे मिसप्रिंट है, ER जो ER और EST जोड़ करके, इसको R ही समझना आप लोग, ER और EST जोड़ करके सुपरलेटिव बनाते हैं। एग्जाम्पल्स हैं positive degree rich, comparative degree ER, superlative degree richest, poor comparative degree poorer, superlative poorest, small smaller, superlative smallest, short shorter, superlative shortest, young younger, superlative youngest. An adjective एक शब्द के अंत में कॉन्सोनेंट हो तो उसे पहले एक वॉवल हो तो ER और EST लगाने से पहले कॉन्सोनेंट को डबल कर सकते हैं। जब एडजेक्टिव के अंत में कॉन्सोनेंट हो और उसके पहले वॉवेल हो, पहले कॉन्सोनेंट हो और उसके पहले वॉवेल हो तो उसको डबल कर देते हैं। कंपैरेटिव डिग्री और सुपरलेटिव बनाने से पहले उसको डबल कर देते हैं। जैसे यहाँ पर जैसे डी कॉन्सोनेंट है, ई वॉवेल है, तो इसे डबल कर देंगे, reader readest, REDDER। Next है एडजेक्टिव के एंड में वाई हो तो वाई के पहले कोई कॉन्सोनेंट हो तो वाई को आई में बदल देते हैं, वाई चेंज टू आई। जैसे कि हेल्दी, बाद में वाई है उसके पहले कॉन्सोनेंट है तो हेल्दियर, HEALTHI फिर ER, बाद में EST और IER, comparative degree में ER और सुपरलेटिव में EST लगाया गया। Grey greyer greyest, happy happier happiest, gay gayer gayest, यहाँ ग्रे था यहाँ गे है। नेक्स्ट है रूल्स, ऐसे एडवर्ब जिनके अंत में LY लगे हो तो उन्हें कंपैरेटिव तथा सुपरलेटिव में मोर तथा मोस्ट लगाकर बनाते हैं। जैसे स्लोली तो more slowly most slowly, nice most nicely most nicely, wisely more wisely most wisely. Next rule है एक से अधिक शब्द के एडजेक्टिव में मोर या मोस्ट जोड़कर सुपरलेटिव बनाया जाता है। Example beautiful more beautiful most beautiful, foolish more foolish most foolish, honest more honest most honest. कुछ एडजेक्टिव एडवर्ब के तीनों रूप भिन्न होते हैं, जैसे good better best, bad worse worst, much many more most, ear er other other. Next है rule number 7, positive degree को जोड़कर कोई कंपाउंड एडजेक्टिव बना हो तो फर्स्ट एडजेक्टिव के कंपैरेटिव सुपरलेटिव के रूपों द्वारा कंपाउंड वर्ड का सुपरलेटिव बनाया जाता है। एग्जाम्पल्स हैं वेल नोन तो उसे कंपैरेटिव में बेटर नोन या best known, hard working working है यहाँ पे, Hard working, hardest working, good hearted, better hearted, best hearted, dull witted, duller witted, dullest witted. Misprint इतना ज़्यादा है इस किताब में, लेकिन कुछ अन्य ऐसे शब्दों में मोर और मोस्ट भी लगाते हैं। Examples, old fashion, more old fashion, most old fashion, good nature, more good nature, most good natures. कुछ एडजेक्टिव है, उनकी कंपैरेटिव और सुपरलेटिव डिग्री इस प्रकार है। Adjective good, better, best, bad, worse, worst, little, less, least, far, farther, farthest, many और much, more, most, mysterious, more, less mysterious, most और least mysterious, complicated, more less complicated, most least complicated, wonderful, more less wonderful, most least wonderful, happy, happier, happiest, crazy, crazier, craziest, nervous, more less nervous, most least nervous, massive, more less massive, most least massive, quiet, quieter, more less quiet, quietest और most least quiet, big, bigger, biggest, tall, taller, tallest, small, smaller, smallest, hot, hotter, hottest. Next है आर्टिकल्स। आर्टिकल्स तीन तरह के होते हैं, ए एन the. Article शब्द का अर्थ डिनोमिनेशन अर्थात प्रयोजन या अभिप्राय होता है। ए एन को इंडेफिनिट आर्टिकल या डेफिनेट आर्टिकल कहते हैं। ए एन का शाब्दिक अर्थ होता है, ए एन का शाब्दिक अर्थ एक होता है। दा का अर्थ दैट, वह जो तात्पर्य में कुछ मिसप्रिंट है इस जगह पे। आर्टिकल्स जो होते हैं वो नाउन को डेफिनेट या इनडेफिनेट बनाने के लिए प्रयोग किया जाते हैं। तो आर्टिकल तीन तरह के होते हैं, डेफिनेट आर्टिकल, इंडेफिनेट आर्टिकल, ठीक है। Use of indefinite article. Indefinite article, article दो तरह के हो गए, पहला है इंडेफिनेट आर्टिकल, दूसरा है definite article. Indefinite article a और एन होते हैं। ए एन का प्रयोग सिंगुलर काउंटेबल नाउन के पहले किया जाता है। सिंगुलर काउंटेबल नाउन के पहले ए एन का यूज किया जाता है, जिसकी चर्चा प्रथम बार की गई हो और उससे किसी खास व्यक्ति या वस्तु का बोध नहीं होता हो, वहां पर ए एन का यूज किया जाता है। Example, I have a cow, I saw an army of ants, a committee has been formed, a committee has been formed. दूसरा है ए एन एन का प्रयोग पूरी जाति या वर्ग का बोध कराने के लिए किया जाता है।
सिंगुलर काउंटेबल नाउन के पहले, सिंगुलर काउंटेबल नाउन के पहले पूरी जाति या वर्ग का यूज का बोध कराने के लिए किया जाता है। एग्जाम्पल जैसे काउंटेबल नाउन है ना ये book, a book, horse, a horse, a monkey. A book is useful, a horse is an animal, a monkey does not eat flesh. Next है रूल वन एंड एनी के अर्थ में ए एन का प्रयोग किया जाता है। Example, a king had 4 sons, I saw a beggar. Next है नाउन या प्रोनाउन के कॉम्प्लीमेंट के साथ ए एन का प्रयोग किया जाता है। Example, Siddharth is an engineer, Labisa is a singer, she is a beautician, Salman is an actor. Next है रूल, दर, माप, तौल, गति सूचक शब्दों के पहले ए एन का यूज किया जाता है। Example, I go to America twice a year, petrol sell 60 rupees a litre, apply this ointment 3 times a day. The Rajdhani Express runs 150 kilometres an hour. Next rule है कुछ संख्यात्मक पदों या गिनती सूचक शब्दों के पहले भी ए एन का प्रयोग किया जाता है। एग्जाम्पल्स हैं, I have a dozen pencil, he gave me 1,000 rupees, a great many ships have arrived. ठीक है, तो जो संख्यावाचक शब्द है उनकी आगे भी ए एन का यूज किया जाता है। आ फ्यू लिटिल के साथ प्रयोग होता है, आ फ्यू और लिटिल के साथ भी प्रयोग होता है। ए का प्रयोग फ्यू और लिटिल के साथ। A few, a small number, a little, a small quantity. ठीक है, फ्यू का मतलब होता है, आ फ्यू का मतलब होगा या स्मॉल नंबर्स की बात हो रही है, और आ लिटिल का मतलब होगा एक स्मॉल क्वांटिटी की बात। तो जहां पर नंबर्स की बात होगी वहां पर फ्यू लगाएंगे, और जहां पर क्वांटिटी की बात होगी वहां पर हम आ लिटिल का यूज करेंगे। एग्जाम्पल्स हैं, there are few books. Few books, books जो है वो नंबर्स में काउंट होती हैं, इसलिए यहाँ पर few books on the table. A little knowledge is a dangerous things. अब नॉलेज जो है इसे हम नंबर्स में तो काउंट नहीं कर सकते, क्वांटिटी में काउंट करेंगे, तो यहाँ पर a little knowledge. Example, A N का प्रयोग सिंगुलर काउंटेबल नाउन के साथ एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस में भी होता है। Example, what a fine weather, what a boy. ठीक है, एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस में भी हम यूज करते हैं ए एन एन का।
नेक्स्ट है ए एन का प्रयोग Mister, Mrs and Miss plus surname के साथ होता है। ऐसा उस स्थिति में होता है जब किसी व्यक्ति के बारे में केवल सरनेम की ही जानकारी हो और कुछ नहीं। Example, a Mister Gupta came in the evening, a Mrs Prasad is waiting for you. Next, अगर सिंगुलर काउंटेबल नाउन का फर्स्ट लेटर कॉन्सोनेंट हो तथा फर्स्ट साउंड वॉवेल हो तो एन का प्रयोग किया जाता है। Example, an honest man, an hour, an MA, an hair. अगर एन एयर है, अगर सिंगुलर काउंटेबल नाउन का फर्स्ट लेटर वॉवेल तथा सेकंड कॉन्सोनेंट हो तो ए का प्रयोग किया जाता है। सिर्फ example, a university, a union, a uniform, a European, क्योंकि ये जो शब्द में या का बोध दे रहा है। दा का यूज, अगर कोई सिंगुलर काउंटेबल नाउन सेंटेंस में पहली बार आता है तो उसके पहले ए एन का प्रयोग किया जाता है। अगर वही नाउन दूसरी या तीसरी बार आता है तो उसके पहले दा का प्रयोग होता है। Example, the book is costly, I bought a book, the pen is new, he has a pen. Second, singular countable noun के पहले जिससे पूरी जाति का बोध होता है दा या ए का प्रयोग किया जाता है। दा ए का वाक्य में प्रयोग करने से पहले मूल अर्थ में कोई अंतर नहीं आता। The cow grazing there in black in colour, the cow is a gentle, a cow is a gentle. A का प्रयोग, दा और ए का प्रयोग करने से मूल के अर्थ में कोई अंतर नहीं आता है, किंतु संदर्भ बदल जाता है। तो पहला है कि गाय भोली भाली होती है, the cow is gentle, और गाय एक सीधी सादी पशु है। गाय वहां जो वहां चल रही है वह काले रंग की है। ठीक है, तीनों चीज दा और ए के यूज से उनके अर्थ बदल जाते हैं। नेक्स्ट है सुपरलेटिव डिग्री के पहले दा का प्रयोग होता है। Roni is the best girl in class, Sachin is the fastest bowler in the team, BTS is the most famous boy in the world. तो जो सुपरलेटिव डिग्री है इनके आगे दा ये यूज हो गया। जब एडजेक्टिव का प्रयोग नाउन की तरह होता है उसके पहले दा का प्रयोग होता है। The rich should help the poor, the old should be respected, the wicked must be punished. जब किसी वाक्य की बनावट noun plus of plus noun के हो तो पहला नाउन के पहले दा का प्रयोग होता है। Example, the gold of Africa is costly, noun plus of plus noun, तो वहां पर दा का यूज हुआ है। I like the tea of Darjeeling, noun of noun, तो वहां पर दा का यूज हुआ है इसके पहले। नेक्स्ट है साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट के आगे दा का यूज होता है। Who is invented the bicycle, the television is a gift of science, he knew the result on the internet. Next है बॉडी पार्ट्स के आगे दा का यूज होता है। He hit me the face, he was wounded in the leg, he has a pain in the stomach. Next है वाद्य यंत्रों के नाम के आगे भी दा का यूज होता है। I know how to play the guitar.
Specific identity not known, a an. Specific identity known, the. All things और थिंग्स इन जनरल, तो यहाँ पर कोई भी आर्टिकल यूज नहीं होगा।